चाहे कुछ भी हो जाए, हम लोग केविन को बचा कर ही रहेंगे। क्या तुम हमें उस पुराने पैलेस तक ले जा सकते हो?
ठीक है बाबा, आप लोग मेरे ऊपर बैठ जाओ।
रॉड, nonu monu और बाबा ड्रैगन पर बैठ जाते हैं। चीनू, मुझे तो evil nun की दूसरी दुनिया में जाने में बहुत डर लग रहा है। पता नहीं हम लोग जिंदा वापस लौट के आएंगे भी कि नहीं। nonu monu, तुम लोगों को डरने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, तुम लोगों को कुछ भी नहीं होगा। थोड़ी देर में वो लोग उस पुराने पैलेस के पास पहुंच जाते हैं। उस पुराने पैलेस में से अजीब अजीब सी आवाजें आ रही थी। ये पैलेस तो बहुत खतरनाक है।
हाँ, ये पैलेस बहुत खतरनाक है। evil nun ने इस पैलेस में बहुत लोगों को मार दिया है, इसलिए यहाँ पर उन लोगों की आत्मा भटकती है।
ये सुनकर nonu monu और रॉड बहुत ज्यादा डर जाते हैं। ड्रैगन, अब हमें यहाँ से कहाँ पर जाना होगा?
बाबा, इससे आगे का रास्ता तो मुझे भी नहीं पता, वो तो आप लोगों को ही ढूंढना होगा।
ठीक है ड्रैगन, अब तुम जा सकते हो। ड्रैगन वहां से चला जाता है। चलो पैलेस के अंदर जाकर दूसरी दुनिया तक पहुंचने का रास्ता ढूंढते हैं। रॉड, nonu monu और बाबा दूसरी दुनिया तक पहुंचने का रास्ता ढूंढने लगे। तभी मोनू को एक शीशा दिखाई देता है। अरे ये कैसा शीशा है, इसमें तो मैं दिख ही नहीं रहा हूँ। जैसे ही मोनू शीशे के करीब जाता है, वो शीशा मोनू को अपने अंदर खींचने लगता है। रॉड, नोनू और बाबा, ये शीशा मुझे अपने अंदर खींच रहा है। मोनू रुक जाओ। बाबा के आने से पहले ही वो शीशा मोनू को अपने अंदर खींच लेता है। रॉड और नोनू, इस शीशे ने खुद ब खुद मोनू को अपने अंदर खींच लिया। मुझे तो लगता है यही evil nun की दूसरी दुनिया में जाने का रास्ता है। चलो जल्दी इस शीशे के अंदर कूद जाओ। रॉड, नोनू और बाबा उस शीशे के अंदर कूद जाते हैं।
थोड़ी देर में वो लोग इविल नन की दूसरी दुनिया में पहुंच जाते हैं। मोनू, अब तुम्हें रोने की कोई जरूरत नहीं है, अब हम दूसरी दुनिया में आ गए हैं। रॉड, नोनू और बाबा, आपके ऊपर देखो।